केंदर सरकार द्वारा हाली में पारिस किसान बिल के बाद देश भर में विपक्ष द्वारा इसका विरोत किया गया यहां तक की सडकों पर आंदोलन भी हुए इसके लिए भाजापा द्वारा इस बिल से किसानों को क्या लाब मिलने वाला है और किसान के हाथ इस से और मजबुत होंगे इन बातों को अब किसानों तक पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है इसी कडी में आज करोली धोलपुर संसद मनोज राजोरिया अलवर पहुंचे यहां उन्होंने पत्रकार वारता में किसान बिल का जिक्र करते हुए कहा हैं और किसान बिल का समर्थन कर रहे हैं। किसान के माट्यम से अनिकार किसान पर इसके वह विए गये। किसान के migrant आख मुन खिए। इसे की कारण विजय की है। और इसका मुत हुचे जेशिता कि किसान में दोनों हाथों में शक्ता है। किसान जो अपनी फसल करता है फसल को बेशने के लिए अपनी मंडी के अंतर रिवश होता है राजोरिया ने इस दोरान राजसान में लगतार बढ़ रहे अपरादों पर गहलो सरकार पर निशाना सादा उन्होंने कहा कि करोली के सपोटरा में जिस तरह एक पुजारी को जलाकर माल डाला उसके अभी तक सिर्फ दो आरोपियों को पुलिस गृफतार कर पाई है जबकि अन्य आरोपि जो भी हैं उन्हें तुरंत गृफतार किया जाना चाहिए और गहलो सरकार जाँच के नाम पर सीबी सी आईडी से जाँच करा रही है जबकि अपराध्यों को गृफतार नहीं किया जा रहा सरकार और प्रिशाशन की जिस तरीके से मिली बगत थी अपराध्यों के साथ में उसका एक दुष्परिणाम था कि अगर हम दवाओं नहीं डालते हम धरने प्रदेशन नहीं करते तो शायर यह आरोपी कभी गृफतार नहीं होते है पहले एक आरोपी गृफतार था उसके बाद में दूसरा भी कल हुआ है और बाकी आरोपी भी फरार है और जिस तरीके से कॉंग्रेस की लीपाप होती चल रही है कि अभी CIDCP को जांस देकर जिस तरीके को इसको गटना को नया गटना करम मोड़ने की कोशिश की जा रही है मैं सोस्ता हूं कि सरासर गलत है और मुझे लगता है कि उस परिवार के साथ में न्याय होना चाहिए सामाजिक सरवकार के मुद्दे के ओपर जनहित के मुद्दे के ओपर अंतिम व्यक्ति के न्याय के लिए हमारे पंडिर दिन दयल अलपाद्याई जी का जो अंतोद है कि यो हमारा संस्कार है हमारे विचारदर है उसमें यह है कि हमारे अंतिम व्यक्ति को न्याय के से झाल